हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है Water Cycle. Water Cycle क्या होता है? Water Cycle, अब आप देखो आपके माइंड में कितने क्वेश्चंस होते हैं ना कि रेन कैसे आती है, हवा में पानी कहाँ होता है, या जब आप कपड़े सुखाते हो तो उसका पानी कहाँ चला जाता है, आप अगर कहीं पर पानी भरा हो और कुछ दिन बाद आप देखते हो तो वो पानी ड्राई हो जाता है, तो वो पानी ड्राई होके जाता कहाँ है? तो आज हम उसी चीज़ के बारे में पढ़ेंगे, उसको बोलते हैं Water Cycle. देखो ये क्या है, ये है पिक्चर Water Cycle की। ये किसकी पिक्चर है? Water Cycle की। तो आज हम Water Cycle के बारे में पढ़ेंगे। ओके स्टूडेंट्स, अभी देखिए इस पिक्चर में हमें क्या-क्या दिखाई दे रहा है। क्लाउड्स दिखाई दे रहे हैं, सी दिखाई दे रहा है, सन दिखाई दे रहा है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो फर्स्ट देखो हम स्टेप वाइज पढ़ेंगे। फर्स्ट स्टेप हमारा क्या है? Water evaporates due to sunlight. देखो जहाँ भी गर्मियों में आप देखते हैं कि कहीं जगह पानी इकट्ठा होता है बारिश का, लेकिन कुछ टाइम बाद वो पानी अपने आप उड़ जाता है, कहते हैं ना उड़ गया पानी। तो क्या होता है, वो जो पानी, जो सनलाइट जो होती है, जो सनलाइट आती है, उससे क्या होता है, हमारा जो पानी है वो देखो ऊपर चला जाता है भाप बनकर। ठीक है, पानी क्या है, ऊपर चला जाता है। और फिर वो जो पानी जो ऊपर जाता है वो कहाँ जाता है, उस पानी से फिर हमारे क्या बनते हैं, क्लाउड्स बनते हैं। क्या बनते हैं? क्लाउड्स बनते हैं। और जब वो क्लाउड्स वाटर से हैवी हो जाते हैं तब क्या हो जाता है, तो वो पानी जब क्लाउड्स हैवी हो जाते हैं तो वो पानी रेन के थ्रू नीचे आता है, और जो रेन के थ्रू नीचे आता है फिर से वही सी रिवर इकट्ठा हो जाता है। और फिर क्या होता है, फिर वही पानी फिर सनलाइट के थ्रू इवेपोरेट हो जाता है, फिर क्लाउड बनते हैं और फिर क्लाउड हैवी हो जाते हैं और फिर क्या होता है, रेन होती है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये थी हमारी Water Cycle. I hope कि आपको Water Cycle अच्छे से समझ में आ गई होगी। ओके स्टूडेंट्स, तो आपको ये चैप्टर जो है घर पर रीड करना है। Okay students, bye bye and take care.